हेलो फ्रेंड्स, ये डिस्क्लेमर है, इसे पढ़ लीजिएगा। मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ और ये जो चैनल है ओनली एजुकेशनल और लर्निंग पर्पज़ के लिए है। आप कोई भी ट्रेड लेने से पहले अपने सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र से ज़रूर पूछ लें, इसे एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो कैसे हैं आप सब? Learn and earn चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो आने पर आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। तो आज जो मैं आपके लिए लाया हूँ ये एकदम फालतू का वीडियो होने वाला है और बहुत काम का भी वीडियो होने वाला है। जिसको जैसा लगे उस हिसाब से आप लीजिए और समझने की कोशिश कीजिए। एक दो मिनट के लिए एक बात ज़रूर करना चाहूँगा। देखिए, इस मार्केट को क्रैक करना आसान है, इतना सा बस एक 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 लाइन ये कह के जाऊँगा कि इस मार्केट को क्रैक करना आसान है, बशर्ते आप out of the box, in the box जाकर के सब समझें और आउट ऑफ द बॉक्स जाकर के सोचें तो सब कुछ मिलना शुरू हो जाएगा। मैं आज आप लोगों के लिए एक बैंक निफ्टी का सिस्टम लेके आया हूँ, बैंक निफ्टी की एक स्ट्रेटजी लेकर के आया हूँ। उसे हम समझने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे, हम उसका यूज़ कैसे कर सकते हैं, कैसे वो हमारे काम की है। एक तो बैंक निफ्टी काफ़ी दिनों से देख रहे हैं आप, ये एक ही रेंज निफ्टी और बैंक निफ्टी की चल रही है, गैप अप गैप डाउन ये सब चल रहे हैं। जो मैं सिस्टम लेके आया हूँ ये ऑप्शन सेलर के भी काम का है और ऑप्शन बायर के भी काम का है, बशर्ते आपको वेट करना है और एक परफेक्ट सिस्टम के लिए वेट करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले करना क्या है आप लोगों को, उसे समझिएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप सारे रूल्स भी बताऊंगा, उन्हें रिपीट भी करूंगा, फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा telegram पर जाकर at the rate B O S one two nine two I D है, मुझसे संपर्क कर सकते हैं, चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी में सेलिंग या बाइंग करना। कई बार हमारे पास पैसा कम होता है, छोटा अमाउंट होता है तो हम बाइंग करना पसंद करते हैं, बड़ा अमाउंट होता है तो हम सेलिंग करना पसंद करते हैं। दोनों में ही अगर हमें एंट्री पॉइंट हमारा सही मिले तो हम बहुत कुछ सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए मैं आपको कुछ बातें जो बेसिक बातें हैं उन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ, उन्हें आप समझिएगा। सबसे पहले हमें करना क्या है, तो हमें एक कैंडल चाहिए। इसका कलर चेंज हो सकता है क्या? रेड कलर तो नहीं हो पाएगा, खैर। एक ऐसी कैंडल चाहिए हमें, दिख रहा है आपको, रेड कलर की। मैं बताऊंगा अभी, पूरे सिस्टम को समझिएगा। एक ऐसी रेड कलर की जिसे इन्वर्टेड हैमर हम कहते हैं, ऐसी एक कैंडल हमें चाहिए। और एक अगली कैंडल जो हमें चाहिए वो ऐसी चाहिए जो इसके नीचे क्लोजिंग दे रही हो।
ठीक है, आप इसे खुद लाइव टेस्ट कीजिए, बैक टेस्ट कीजिए, आपको बहुत कुछ मज़ा आने वाला है। इंडेक्स के ऊपर बहुत सी चीज़ें मैंने खोजी जानी है, आपके साथ शेयर करूंगा सब कुछ। ऐसी एक इन्वर्टेड हैमर वाली कैंडल हो और अगली कैंडल उसके लो के नीचे क्लोज हो जाए। अगली जो कैंडल है इसकी विक बड़ी ना हो, ऐसे जैसे ऐसी विक बने इस तरीके की, तो हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे। विक हो भी तो छोटी सी हो, जैसे ऐसी कैंडल है छोटी सी विक बन जाए, चल जाएगा काम। ठीक है, इससे ज़्यादा बड़ी विक ना हो। ऊपर की साइड हो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर की साइड तो विक चाहे कितनी लंबी हो चलेगी, नीचे की साइड विक नहीं होनी चाहिए और इस कैंडल के लो के नीचे क्लोज होना चाहिए। ये हमारी पहली शर्त है। इन्वर्टेड हैमर बने और अगली कैंडल के, अगली कैंडल जो है इन्वर्टेड हैमर के लो के नीचे क्लोज हो जाए, ये आपकी पहली कंडीशन है। दूसरी कंडीशन, ये इन्वर्टेड हैमर बने कहाँ, तो देखिए ये इन्वर्टेड हैमर बनना चाहिए वी वेब पर। ये आपकी वी वेब की लाइन है और इस वी वेब की लाइन पर ये इन्वर्टेड हैमर बनना चाहिए। समझ में आ रहा है आपको बात? ये इन्वर्टेड हैमर कहाँ बनना चाहिए? वी वेब की लाइन पर बनना चाहिए। ठीक है, आज मैं आपको वी वेब का जो यूज़ है वो भी बताऊंगा कि वी वेब का यूज़ करके हम कितना काम कर सकते हैं। पहली शर्त, इन्वर्टेड हैमर बने, अगली कैंडल उसके नीचे क्लोज हो। दूसरी शर्त, ये जो हमारा इन्वर्टेड हैमर बने ये बनना चाहिए वी वेब पर। ठीक है, दो शर्तें समझ में आ गई। तीसरी शर्त, ये बने कहाँ, किस चार्ट पर बने, तो ये हमें देखना है ऑप्शन के चार्ट पर। किसके चार्ट पर? ऑप्शन के चार्ट पर, ना कि स्पॉट के चार्ट पर, ना कि फ्यूचर के चार्ट पर। इसे हमें देखना है ऑप्शन के चार्ट पर। और मैं भी आपको एक बैक टेस्ट दिखाऊंगा भी। और चूंकि हमारे वीकली डाटा हर बार ख़त्म हो जाता है, तो आज वेनसडे है, कल थर्सडे, फ्राइडे एक्सपायरी है, डाटा खत्म हो जाएगा, इसलिए मैं आज दे रहा हूँ। कल आप इसे ऑब्जर्व कीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीक ऑब्जर्व कीजिएगा, और कम से कम तीन मंथ के लिए, क्योंकि मैंने भी अभी ऑब्जर्विंग शुरू की है, तीन मंथ, अगले तीन मंथ के लिए आप इसे टेस्ट कीजिए। आपको अगर पैसा कमाना है, आपको पर डे एक ट्रेड ही तो चाहिए, one day one shot sure shot. ये आप सभी का सपना है, मेरा भी सपना है कि एक दिन में एक ही शॉट हो, श्योर शॉट हो, और एक शॉट ऐसा हो जो इतना कंफर्म, मतलब इतना कंफर्म हो कि जब आप उस शॉट को मारें तो आपको टेंशन ना हो। क्योंकि हमारे पास क्या है, मान लीजिए आपके पास पचास हज़ार की पूंजी है, मैं इतना सा मान लेता हूँ, आप ऑप्शन बाय करना चाहते हो, चाहते हैं कि यार मैं दिन के हज़ार दो हज़ार रुपये कमा लूँ। अगर दिन के हज़ार दो हज़ार कमाने की आप बात करते हो, तो अगर आप सिर्फ दिन के वन थाउजेंड रुपीज़ भी कमाते हो तो ट्वेंटी डेज में आपने ट्वेंटी थाउजेंड कमाए, यानी ऑब्वियसली तीन मंथ में आप अपनी कैपिटल डबल करने की क्षमता रखते हो। अगर इसकी जगह मैं ये कहूँ दो हज़ार कमाते हो तो मात्र बीस दिन में ही आप कैपिटल, बीस से तीस दिन में अपनी कैपिटल डबल करने की क्षमता रखते हो। लेकिन समस्या कहाँ आती है? समस्या ये आती है कि हम देखे जहाँ घुस जाते हैं, देखे जहाँ काम करने लग जाते हैं और फिर हम मारे जाते हैं। तो मैं बैंक निफ्टी के ऊपर कम से कम पांच ऐसे सिस्टम आपको बताने वाला हूँ जिन सिस्टम्स में से किसी भी एक पर आपने महारत हासिल कर ली तो आपकी जीत तय है। लेकिन आपको इसको पहले समझना पड़ेगा, लाइव मार्केट में इसको आपको खुद ऑब्जर्व करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और आपको मतलब बैठना पड़ेगा। लेकिन इतना सा मैं कह रहा हूँ कि अगर आप बैठना शुरू कर दोगे, देखना शुरू कर दोगे तो आपको लगेगा कि मजा आ गया। चलिए शुरू करते हैं। क्या क्या चाहिए हमें? हमें पहला सिस्टम तो ये चाहिए कि इन्वर्टेड हैमर बने और अगली कैंडल उसके नीचे क्लोज हो, उसके लो के नीचे। दूसरा, ये इन्वर्टेड हैमर बनना कहाँ चाहिए? वीवेप पे। तीसरा, ये बनना कहाँ चाहिए? ऑप्शन के चार्ट पर। ये तीन बातें आपको समझ में आ गई। चौथा, एक वीवेप का 45 डिग्री एंगल जो है, ये भी मैं आप लोगों को आज बताऊंगा, बहुत काम का है, कैसे काम का है, ऑप्शन सेलिंग करने वाले बंदे के लिए कितना काम का है, वो भी आपके सामने आने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए बैंक निफ्टी है। आज की हमारी बैंक निफ्टी की ओपनिंग हुई थी छत्तीस हज़ार सड़सठ पर, तो मैं इसको अप्रोक्सीमेट छत्तीस हज़ार मान लेता हूँ। ओके, आपने मान लिया, अप्रोक्सीमेट जो भी है उसको ले लेंगे। इससे ऊपर 500 पॉइंट यानी 36,500 और इसके नीचे 500 पॉइंट यानी 35,500। ठीक है, जहां पर आपका प्राइस ओपन हुआ है आज, उससे 500 पॉइंट ऊपर की तो कॉल और उससे 500 पॉइंट नीचे की पुट, 500 पॉइंट नीचे की पुट, 500 पॉइंट ऊपर का कॉल, 500 पॉइंट नीचे की पुट, ये दो लेनी है। मान लीजिए बैंक निफ्टी ओपन हो गया छत्तीस आठ सौ पर, ऐसे मानिए बीच में से हो गया। अब 500 पॉइंट आप ऊपर जाओगे, इसमें अगर आप 500 पॉइंट जोड़ोगे तो आपके पास आएगा सैंतीस दो सौ, ये आ गया। तो आप इसको सैंतीस दो सौ ना लेकर के सैंतीस पाँच सौ लीजिएगा। ठीक है, इसी तरीके से नीचे आएंगे दो सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट कम करेंगे तो आएगा छत्तीस तीन सौ, तो आप उसको छत्तीस तीन सौ ना लेकर के छत्तीस हज़ार लीजिएगा। समझ में आ गई? क्योंकि ये छत्तीस हज़ार पता है तो प्लस पाँच सौ और माइनस पाँच सौ करना आसान है। मतलब आपको जो स्ट्राइक प्राइस चूज करनी है वो पाँच सौ और हज़ार वाली चूज करनी है। जैसे छत्तीस हज़ार, छत्तीस हज़ार पाँच सौ, सैंतीस हज़ार, और उसके लिए जितना दूर आप जा सकते हो उतना। जैसे मैं पाँच सौ पॉइंट दूर जाऊँ तो मैं सैंतीस हज़ार क्यों ना ले लूँ, मैं सैंतीस हज़ार पाँच सौ क्यों लूँ, नहीं, आप दूर जाइएगा। समझ में आई ये कंडीशन समझ में आ रही है? तो आज के लिए मेरा बैंक निफ्टी ओपन हुआ था छत्तीस हज़ार पर, तो मैं छत्तीस हज़ार पाँच सौ की कॉल लगाऊंगा और पैंतीस हज़ार पाँच सौ का पुट लगाऊंगा। पहले इसको समझिएगा, ये आपके लिए सुबह पहले आपको पता चल जाएगा काम कितना आसान है। जहां मार्केट ओपन हो उससे 500 पॉइंट ऊपर की कॉल और उससे 500 पॉइंट नीचे की पुट, ये दो आपको लगा लेनी है। सिग्नल, सिग्नल आपको क्या, सिग्नल क्या पूरे मार्केट का पता रहेगा कि मार्केट कैसे बिहेव कर रहा है। मैं आपके लिए बैंक निफ्टी फ्यूचर का चार्ट लगा देता हूँ एक बार, ताकि कुछ चीज़ें उसमें वीवेप वगैरह भी लग जाएंगे। अब सबसे पहले मैंने क्या किया, आज का काम छत्तीस हज़ार पाँच सौ की कॉल लगा दी और मैंने लगा दिया पैंतीस हज़ार पाँच सौ का पुट। ये दोनों मैंने सुबह लगा लिए। ठीक है, ओपन करता हूँ मैं इनके चार्ट। ये मैंने चार्ट लगा रखे हैं और ये चार्ट आपको लेना है पाँच मिनट पर। आपका जो टाइम फ्रेम है वो टाइम फ्रेम रहने वाला है पाँच मिनट का। ठीक है, वीडियो नहीं समझ में आए दोबारा देखिएगा, फिर भी नहीं समझ में आया मुझे मैसेज कर लीजिएगा। पाँच मिनट का आपका चार्ट रहने वाला है। स्टडीज़ में जाना है, इंडिकेटर लगाना है वी वेब लगा लिया। अब देखिए आप, आप कमाल देख रहे हैं, इस वीवेप को देख रहे हैं आप कैसे ये 45 डिग्री पर झुकता जा रहा है, देख रहे हैं, दिख रहे हैं, ये 45 डिग्री एंगल। अगर आपको ऑप्शन सेलिंग करनी है, आप ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं, ये क्या लगाया मैंने, कॉल लगाया क्या, पुट देखें क्या, क्या पुट में आपको वो 45 डिग्री एंगल मिल रहा है, उस तरीके का एंगल आ रहा है, नहीं आ रहा? कॉल में ऐसा एंगल आ रहा था, बिल्कुल आ रहा था। पुट में ऐसा एंगल आ रहा है, नहीं आ रहा। आज अगर बैंक निफ्टी का चार्ट देखें तो गिरा, रिकवरी आई, यानी जिसने कॉल सेल की थी वो आज मजे में था, जिसने पुट सेल की थी उसका एक बार हार्ट अटैक आया होगा। तो आप देख रहे हैं, दिख रहा है क्या आपको? ये पुट में देखिए 45 डिग्री एंगल शाम को आया था, सुबह नहीं आया था, यहाँ सुबह देखिए दिख रहा है। और इसी जगह इसकी इसी वक्त अगर मैं इस ओटीएम की इस कॉल को 36,500 की कॉल को लूँ, आराम से सुबह से ये 45 डिग्री एंगल देके बैठी है, तो आप एक क्लियर व्यू लेकर के बैठे हो। जब तक ये 45 डिग्री एंगल के ऊपर कैंडल क्लोज नहीं होती है, कैंडल क्लोज होकर के अगली कैंडल उसके ऊपर क्लोज नहीं होती है, आप व्यू चेंज ही मत करो, आपका व्यू वही रहेगा। और आप इसको हर दिन ट्राई करो। कैसे ट्राई करोगे? ओटीएम लेना है दोनों साइड के, ये ओटीएम पर है, फिर मैं आपको आईटीएम में बताऊंगा। ओटीएम ले लिए दोनों साइड के, ओटीएम लेने के बाद में वीवेप लगाया। अगर 45 डिग्री किसी भी, किसी भी कॉल में या पुट में चल रहा है और दोनों में चल रहा है, तब तो आप यूं मान लो एकदम, एकदम रेंज बाउंड मार्केट रहने वाला है, एकदम रेंज बाउंड। ठीक है, ये छोटा सा एक आइडिया आप ले सकते हैं ऑप्शन सेलिंग के लिए। अपना काम था अपना सेटअप देखना। आइए, ये आपने कॉल लगा रखा है या आपने पुट लगा रखा है। मैंने पुट को देखा, पुट में मुझे वीवेप को देखना है। देखिए वीवेप के आसपास कोई ऐसी कैंडल जो हैमर बना रही हो, मैं अभी आपको 10-20 उदाहरण दिखा दूंगा, आपको अपने आप ही समझ में आ जाएगा। यहाँ कहीं पर भी ऐसा उदाहरण मुझे नहीं मिल पा रहा। मैं कॉल में आता हूँ, कॉल में अगर मैं देखूं, कॉल में अगर मैं देखूं, ये मेरा मार्केट ओपन हो गया। मैं आपको हर दिन का दिखाऊंगा। ये, ये मेरा मार्केट ओपन हो गया, नीचे आया, ये देखिए यहाँ पे ऐसा चल रहा है। ये सेटअप देखिए आप, ये, ये दिख रहा है आपको, इसमें एक हैमर बना है, अगली कैंडल उसके नीचे क्लोज हुई है, हल्की सी विक है इसके अंदर। आपको ऐसी रेड कैंडल मिल जाए सबसे बेटर है वो सिस्टम। अभी मैं बहुत से उदाहरण दिखाऊंगा, आपको वहां समझ में आ जाएगा। आपको 5 मिनट का चार्ट लेना है, 500 पॉइंट प्लस और 500 पॉइंट माइनस के कॉल और पुट लगा लेने हैं और दिन भर उसके चार्ट को चेक करना है। ये दिन में एक बार आपको वन टाइम ये सिग्नल देगा। अभी मैं दिखाता हूं आपको, पूरा दिखाता हूं। ये सिग्नल यहाँ आ गया क्या, इसका टाइम हम नोट कर लेते हैं एक बार के लिए। ये टाइम था 11:15, हमारा जो सिग्नल आया है वो ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर आया है। बात समझ में आ गई? किस में आया है? कॉल में आया है, सीई साइड में। सीई साइड में हमारा सिग्नल आया है, यानी इस जगह पर आप कॉल को सेल कर सकते हो। जो ऑप्शन सेलर है वो ध्यान देना, इस जगह आप इस कॉल को आप सेल कर सकते हो।
ये ना ये इसकी क्लोजिंग पर, इसके लो पर, और एसएल होगा जस्ट ये, ये वीवेप आपका एसएल है। और आप आराम से इसको राइड कीजिए, आपके कहीं पर भी कुछ भी बिगड़ने वाला नहीं है। आप देखो, आप आराम से दिख रहा है क्या आपको? दिख रहा है? अगर मैं यहाँ पर एक लाइन खींच दूं, अगर मैं यहाँ पर एक लाइन मार्क कर दूं, तो आप देखिए इस वीवेप के एसएल को उसने दिन भर, अगर मैं बात करूं पूरे दिन की, तो पूरे दिन भर में वो एसएल खाना उसके बस की बात नहीं है। कहाँ खाएगा वो? और फिर प्रॉफिट, प्रॉफिट तो आप देखिए अपनी इच्छा अनुसार बुक करते जाइए, ठीक है। समझ में आई ये बात? अभी दिखाता हूँ मैं, बहुत से उदाहरण दिखाता हूँ, सही गलत सारे उदाहरण दिखाता हूँ। एसएल कहाँ जाते हैं? ऑप्शन सेलर के लिए तो ये रामबाण है, नुकसान है ही नहीं उस ऑप्शन सेलर को। ओटीएम बेचो क्या बेचो। अब मैं आपको सिस्टम बताता हूँ, आप इसके मल्टीपल यूजेस कैसे कर सकते हो उसको समझिएगा। आप में गट्स होने चाहिए, आप में खुद में हिम्मत होनी चाहिए, आप अपने आप अपना सिस्टम डेवलप करेंगे। मेरा जो सिग्नल जनरेट हुआ था आज, आज मेरा सिग्नल जनरेट हुआ है सीई साइड में सवा ग्यारह बजे, यानी मैं सवा ग्यारह बजे सीई सेल कर सकता हूँ। अब आप जानते हैं सीई सेल मतलब सवा ग्यारह बजे मार्केट कहाँ चल रहा है मुझे उससे मतलब नहीं है, मार्केट ऊपर नीचे अपना कर रहा होगा, उसका काम यही है। सी में सवा ग्यारह बजे सेल का सिग्नल आ गया, यानी सवा ग्यारह बजे मेरा जो व्यू है वो हो चुका है बियरिश। सवा ग्यारह बजे मेरा व्यू हो चुका है बियर, बियरिश, बियरिश व्यू हो चुका है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप कॉल सेल कर सकते हैं, कौन सी? ओटीएम की। आप कॉल सेल कर सकते हैं कौन सी? एटीएम की। आप कॉल सेल कर सकते हैं कौन सी? आईटीएम की। एक छोटा सा नन्हा सा कॉल बाय कर लिया दस बीस रुपए का और बदले में ये कॉल सेल कर दी, जो चालीस पचास हजार में आपका काम हो जाएगा intraday में, ठीक है। फायदे नुकसान सब बता दूंगा मैं इनके। जैसे सबसे पहले हम इसमें देखते हैं, इसमें हमने सेलिंग की है एटी एट रुपीज़ पे। आप लो मानिएगा, एक बार लो से कंसिडर करेंगे हम 88 से, ठीक है। वैसे तो क्लोजिंग पे आपको आराम से टाइम मिलेगा इसके अंदर, तो अगर आप क्लोजिंग से देखते हैं तो क्लोजिंग हुई है इक्यानवे रुपये पर, तो मैं ये मानता हूँ नब्बे एक रुपये में आपने इस कॉल को सेल कर दिया। नब्बे रुपये से इस कॉल ने कितने का लो मारा है? इसने लो मारा है 45 का। कितने का? 45 का, यानी सीधी सीधी सी बात है, आधी हो गई। अब अगर मान लीजिए आप नए नए ट्रेडर हैं, आप में रिस्क लेने की कैपेसिटी नहीं है, आपको डर लगता है मेरा ऐसा चल जाए, तो आप शुरुआत करेंगे ओटीएम से। क्या होना चाहिए? 45 डिग्री का एंगल होना चाहिए। ये एंगल चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है। जब तक 45 डिग्री का एंगल बनेगा नहीं, मैं सेलिंग करूंगा नहीं। 45 डिग्री, और लाइव में आप इसको देखिए, आप चार दिन पांच दिन देखेंगे ना, पांच दिन में तो आप परफेक्ट हो जाएंगे सर। एक चीज, दूसरा ये सेटअप देखना है, सेटअप देखते हैं मुझे सेल करना है, शुरुआत करनी है ओटीएम से। जो थोड़े मजे हुए खिलाड़ी हैं वो ट्राई कर सकते हैं एटीएम से, और जो एकदम परफेक्ट है, जिनमें है रिस्क टेकिंग कैपेसिटी की मेरे इतना एसएल में ले सकता हूँ, वो आईटीएम को सेल करेंगे। जैसे मैं इसी टाइम पर, अ, अगर मैं पैंतीस हज़ार का कॉल पकड़ता हूँ, आईटीएम का कॉल, और उस पैंतीस हज़ार के कॉल को मैं वही सवा ग्यारह बजे, सवा ग्यारह दिख रहा है आपको, मैं इस जगह सेल करता हूँ, इस जगह पर। एसएल मेरा कहाँ होगा, इसका हाई, ठीक है, इसका हाई ले लो या आप ये एसएल ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर वीवेप का एसएल आपका सबसे बेटर एसएल रहेगा। जैसे यहाँ वीवेप के ऊपर एक कैंडल क्लोज हुई, दूसरी क्लोज हुई, आप अपनी एग्जिट ले लेंगे। एसएल ट्रेल करते चलोगे या फिर ये इस जगह पर आप अपनी एग्जिट ले लोगे। समझ में आ रही है बात? अब अगर आप यहाँ एंट्री करते हैं, आपकी एंट्री होती है 1093 पर, 1093 पर आराम से एंट्री हो जाती, और वहाँ से आप इसको देखिए, इसने लो मारा है कितने का, 817 का, 817, 1093 से 870, आराम से आपका अच्छा खासा प्रॉफिट, ठीक है। आप ओटीएम में करते हैं तो ओटीएम में आपकी सुविधा क्या होती है, ओटीएम में थीटा आपके साथ होता है तो वो उतना जंप मारता नहीं है, ना आपका जी उठाएगा ना परेशान करेगा। जी तो इसमें भी नहीं उठने वाला है, आप देखिए यहाँ से तुरंत गिरावट आई। अभी बहुत से उदाहरण दिखाता हूँ तब आप समझेंगे इस चीज़ को। तो इस तरीके से आप आईटीएम सेल कर सकते हैं, आप ओटीएम सेल कर सकते हैं, आप एटीएम सेल कर सकते हैं। क्यों? आपको एक व्यू मिल गया, आपका व्यू है बियरिश, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अभी आपको बुलिश व्यू भी दिखाऊँगा मैं आज ही के दिन, एक ही दिन पर, आपको उसको प्रैक्टिस में लाना पड़ेगा कि इसको मैं कंसीडर करूँगा और इसको मैं कंसीडर नहीं करूँगा। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पर भी ये बना है, दिख रहा है आपको ये, लेकिन हमें ये चाहिए वीवेप पर। वीवेप पे मिलेगा तो मजा आएगा। आपका क्या व्यू था? आपका व्यू हो चुका था बियरिश। कितने बजे? सवा ग्यारह बजे। ओटीएम सेल करके, एटीएम आईटीएम सेल करके आपने कमाया। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ आईटीएम पुट बाय करके। तो सबसे पहले हम बैंक निफ्टी को एक बार देख लेते हैं। बैंक निफ्टी जो है हमारा वो चल रहा था लगभग छत्तीस हजार के आसपास। तो मैं आईटीएम का पुट बाय करूँगा और वो पुट होगा मेरा सैंतीस हजार का। मेरा व्यू बियरिश है ना, तो बियरिश व्यू में क्या क्या कर सकता हूँ आपको पता है ना। ये क्या हो गया, बियरिश व्यू में मैं कॉल सेल कर सकता हूँ और मैं पुट बाय कर सकता हूँ। तो पुट बाय हमेशा आईटीएम का करोगे आप। और आप देखिए अभी आपको मैं बहुत से ऐसे सिग्नल दिखाता हूँ जहाँ आप एकदम परफेक्टली, ये सवा ग्यारह बजे का टाइम है, मैं सैंतीस हजार का पुट लगा रहा हूँ, थर्टी सेवन थाउजेंड का ये मैंने पुट लगा दिया। और ये पुट कितने बजे एंट्री बता रहा था, सवा ग्यारह बजे, ये सवा ग्यारह का टाइम है। क्लोजिंग हुई थी इसकी 931 के आसपास, इकतालीस का छियालीस का हाई है, तो मैं यूँ मान लेता हूँ एक बार के लिए 935 के आसपास आपकी एंट्री बन जाएगी इसके अंदर। क्लोजिंग के टाइम पर भी आप एंट्री ले सकते हैं। एसएल कहाँ, ये रहा आपका एसएल, दिख रहा है आपको एसएल। यहाँ से आप देखिए विथ इन, यहाँ पे आपकी एंट्री हुई है 940 40 के आसपास, और वहाँ से एक हज़ार बासठ, हंड्रेड पॉइंट का मूव मिल गया आपको, तुरंत मिल गया। होल्ड कीजिए, वो आपकी इच्छा है, एसएल ट्रेल कर करके आप होल्ड करना चाहते हैं, कॉस्ट पे आप एसएल ला करके रख देंगे और फिर उसको चलने देंगे तो आपको और भी अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। पर आप एक बार दस दस बीस बीस चालीस चालीस पचास पचास पॉइंट के लिए प्ले करना, और उससे भी ज़्यादा बेटर आप इसको लाइव में ऑब्जर्व करना सीखिए। ये वीवेप होता है ना, वीवेप, अरे ये बड़े काम की चीज़ है।
वीवैप को आप हल्के में मत लीजिए, लेकिन अब आज मैं आपको राज बता के जा रहा हूं कि वीवैप का यूज आप ऑप्शन के चार्ट पे कीजिए, ना कि फ्यूचर के चार्ट पर, ना ही स्पॉट के चार्ट पर। आप वीवैप को एक बार ऑप्शन में लगाइए तो सही, आपको आश्चर्य होगा कि ये 45 डिग्री का एंगल और वीवैप के नीचे, जैसे कई बार आपको क्या होगा, वीवैप है, कॉल भी है ना ओटीएम की, वो वीवैप के नीचे, पुट है ना वो भी वीवैप के नीचे, दोनों ही वीवैप के नीचे चल रहे हैं और आपको दिखेगा कि मार्केट रेंज बाउंड है, दोनों के प्रीमियम कर रहे हैं। किसी ने आपको दिखेगा कॉल हमेशा ऊपर ही रही है और पुट हमेशा नीचे रहे, उस दिन मार्केट अपने आप ही बुलिश मिलेगा आपको। और ये सुबह से होता होना शुरू हो जाता है, सुबह से ये सब चलना शुरू हो जाता है, ये सारे काम सुबह से चालू रहते हैं। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? चलिए, तो ये हमारी बात हुई कि जब हमारा व्यू सीधा सीधा हो चुका है क्या बियरिश, तो हम क्या कर सकते हैं, कॉल सेल कर देंगे या फिर हम आईटीएम का पुट बाय करेंगे। समझ में आई आपको बात? आइए, ये हमारा कॉल था, इस कॉल में ये एक सिग्नल आया था, इसके अलावा बाकी कोई सिग्नल अच्छा आया नहीं। पुट में चलते हैं। पुट में देखिए, समझने की कोशिश कीजिएगा मैं किसे सिग्नल कहूंगा। यहां देखिए, यहां पर कहीं पर भी ऐसा सिग्नल नहीं है। यहां पर ये देखिए बना तो था, लेकिन इसके नीचे अगली कैंडल क्लोज नहीं हुई। यहाँ पे बने थे, अगली कैंडल क्लोज नहीं हुई, छोटे छोटे बन रहे थे। और सीधी सी बात है, एक रेंज सुबह इसने बना ली थी, उस रेंज को ये तोड़ नहीं रहे थे। यहां पर आइए आप, यहां पर आपको दिख रहा है एक बियरिश टाइप की एक कैंडल बन रही है, हल्का सा हैमर टाइप की है, और अगली कैंडल भी सेम बनी है और इसके लो के नीचे कितनी मजबूती से क्लोज हुई है, दिख रहा है आपको। यहां पर आपकी पी है, ये पी पी में यहां पर ये बना, ये कमजोर सिग्नल है, मजबूत सिग्नल पे ही आप शुरुआत में काम कीजिएगा, पर धीरे धीरे जब आप परफेक्ट होते जाएंगे तो आप इन सिग्नल्स को भी समझना शुरू करेंगे। और देखिए जैसे ही ये यहाँ पर क्लोज हुई है, जैसे ही अगली कैंडल क्लोज हुई है, आप इसके लो पर अपनी एंट्री मार दीजिए, लो पर, क्लोजिंग पर कहीं एंट्री मार दीजिए। ये रहा आपका एसएल, और भैया मुझे बता दो अगर आपका एसएल जा सकता है तो। यहाँ आपकी एंट्री है, डराएगा धमकाएगा सब करेगा। और अब निकलना कब है, यहाँ एक कैंडल, दूसरी कैंडल क्लोज, क्लोज होते ही आप निकल जाओ। कई बार ये एक कैंडल क्लोज करेगा, दूसरी कैंडल बननी, बनती हुई दिखाएगा और वो कैंडल पूरी पलट करके नीचे आ जाती है। लाइव में मैं खुद ऑब्जर्व कर रहा हूँ। तो एक सिग्नल आप यहाँ ले सकते थे। यहाँ आपकी पी जो है वो सेल में आ चुकी है, तो यानी आपका जो व्यू है वो हो चुका है बुलिश। व्यू बुलिश है, क्या कर सकते हैं, पी सेल कर सकते हैं, सी बाय कर सकते हैं। आज पैंतीस हजार की सी हमारे लिए आईटीएम थी। टाइम चेक करते हैं एक बार कितने बजे सिग्नल आया है, तेरह चालीस पर। पैंतीस हजार की सी ये मैंने लगा ली, तेरह चालीस का टाइम देखता हूँ, ये ना तेरह चालीस, ये तेरह चालीस का मेरा टाइम है, ये ना ये मेरी कैंडल थी। इस कैंडल पे मेरा भाव चल रहा है एक हज़ार, एक हज़ार आठ, यहाँ ऊपर देखिएगा तो एक हज़ार पाँच के आसपास मैं अपनी एंट्री मान लूँ। अगली कैंडल में एक हज़ार इक्यानवे का इसने हाई मारा है। समझ में आ रही है आपको बात? ये अगली ही कैंडल में इतनी इसने हाई मार लिया, तो आप सोचो आप चालीस पचास पॉइंट का भी टारगेट शुरुआत में लेना सीखेंगे तो आप समझ जाएंगे। सिग्नल अच्छा नहीं था, हम नहीं एंट्री लेंगे, पर आप इसे ऑब्जर्व कीजिएगा कि कम से कम ऐसा बने तो मुझे ऐसा एक बार ट्राई करना है। समझ में आया? ये तो हमारा आज का हुआ। हम कल चलते हैं। कल का हमारा बैंक निफ्टी कहाँ ओपन हुआ था?
कल हमारा बैंक निफ्टी ओपन हुआ है छत्तीस पाँच सौ पंद्रह, तो छत्तीस पाँच सौ के आसपास, छत्तीस पाँच सौ मान लें, तो छत्तीस पाँच सौ से अगर मैं सैंतीस हज़ार और छत्तीस हज़ार दो लूँगा, सैंतीस हज़ार और छत्तीस हज़ार, आप चाहो तो ये हज़ार पॉइंट भी ऊपर ले सकते हो। ओटीएम आप पकड़िए, ओटीएम आपको दिशा देगा। सैंतीस हज़ार की कॉल पकड़ी और छत्तीस हज़ार का पुट पकड़ा कल के लिए। आइए ये रहा, देखिए सुबह से नौटंकियाँ चल रही है इसकी, चल रहा है। मेरे को तो हैमर वाली कोई कैंडल दो। देखिए ये बनी है आपके पास, लेकिन इतने अच्छा हैमर नहीं है। आप अच्छा और बुरा अपने आप प्रैक्टिस करते जाओ, आपको सीखता जाएगा। देखिए ये जगह दिख रही है क्या आपको? मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सैंतीस हज़ार की कॉल लगाई है बस, वही ओटीएम पकड़ा है। क्या आपको यहाँ पर ये सिग्नल मिला था? क्या मिला था? यही आपका एसएल था, यहाँ आपकी एंट्री थी। डराया इसने, धमकाया, गिर गया। टाइम देखूं मैं, टाइम चेक करूं, ये टाइम कितने बजे का है? बारह बज के दस मिनट, छब्बीस अप्रैल को बारह बज के दस मिनट, छब्बीस अप्रैल को बारह बज के दस मिनट। आइए स्पोर्ट देखते हैं, छब्बीस अप्रैल को बारह बज के दस मिनट कहाँ हो रहा है इसका? ये लगभग छत्तीस पाँच सौ के आसपास था। व्यू मेरा बियरिश हो चुका, क्यों? सिग्नल किस में आया था? कॉल में आया था। दोबारा आइए, यहाँ दिखाता हूँ। दिख रहा है आपको ये सेटअप मिला? हर दिन मिलेगा, मैं बता रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ, हर दिन मुझे मिलता है, आपको भी मिलेगा। छत्तीस पाँच सौ चल रहा था मार्केट, सैंतीस हजार की कॉल देखी, कॉल में सिग्नल आया है, व्यू बियरिश है, कॉल सेल करूंगा, एटीएम का, ओटीएम का, आईटीएम का, जैसा मन करेगा, जैसी कैपेसिटी है उसके अनुसार। या फिर पुट बाय करना है तो आईटीएम का, पुट में आप कोई दो राय नहीं, बाय करने जा रहे हो तो आईटीएम में। अगर मैं इस जगह छत्तीस पाँच सौ चल रहा था, सैंतीस पाँच सौ का मैं पुट पकड़ता कल बारह दस पे, सैंतीस पाँच सौ का पुट पकड़ता मैं बारह दस पे बाइंग करने के लिए। आप देखिए उसमें आपको वो वीवेप के ऊपर मिलेगा बारह दस पे, यहाँ पे मैंने पकड़ा 979, ये हाई है, 979 का हाई है, नौ सौ, नाइन सेवेंटी नाइन के आसपास आपकी एंट्री हो गई। अच्छा एसएल आप कब मानोगे? एसएल जब इसमें जाता है, जब एसएल इसमें जाएगा ना, इसमें, तभी आपको एसएल मानना है। सिग्नल इसमें आया ना तो एसएल भी इसका होगा, वहां आपकी एंट्री एग्जिट चलती रहेगी। आपकी एंट्री हुई यहाँ पर, अ, छब्बीस अप्रैल को, छब्बीस अप्रैल को आपकी एंट्री हुई है यहाँ पर, ये रहा बारह दस पर नाइन नाइन्टी सेवन के आसपास, नौ सौ सत्तानवे यानी हज़ार के आसपास मैं एंट्री मान लूँ। इसने लो मारा 945 तक का आराम से आपको डराया, और अगले ही कैंडल में आप देखिए यहाँ पर एक हज़ार अट्ठानवे और आराम से ग्यारह सौ नवासी बारह सौ तक का हाई मारा है, यानी 200 पॉइंट तक का मूवमेंट इसने दिया है। तो मैं जो आपसे कह रहा हूँ, शुरू में आप 30-40 पॉइंट लीजिए, अगर यहाँ नीचे आने पर आप एवरेज भी करते वापस कॉस्ट पे भी आता तो भी आप निकल सकते थे। ऐसे कई तरीके हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसी तरीके से फॉलो कीजिए। मैंने जो आपको सिस्टम बताने की कोशिश की है वो ये देखिए, इसमें अपने आप ही सुबह से आपको सिग्नल नहीं मिलेगा, सुबह से नहीं मिलेगा, नहीं मिला, नहीं मिला। देखो ये यहाँ पे ये है 45 डिग्री झुक रहा है, लेकिन देखो ऊपर कैंडल दो क्लोज हुई, ये दो क्लोज हुई, डराया, नीचे आ गया वापस, नीचे आया, कोई दिक्कत नहीं है, एसएल दे देंगे हम यहाँ पर, क्योंकि कई बार मूव बहुत फास्ट आती है तो हम निकलेंगे भी यहाँ से, पर दो कैंडल के लिए रुकेंगे। और फिर यहाँ से देखिए ये आया सिग्नल आपका 45 डिग्री, यहाँ पर भी आपने इसको 108 में बेचा होता, इसने लो मारा है कितने का, 17 का। और आप देखिए एक बार ये 45 डिग्री एंगल पर झुकना शुरू हुआ, क्या मजाल जो आपको ये लॉस दे दे। ये सिग्नल, ये सिग्नल है आपका मिला। देखते हैं क्या उस दिन पुट में भी सिग्नल मिला था। ये मेरा पुट मिला था, ये देखिए ये मेरा पुट है, दिख रहा है आपको, दिख रहा है आपको, ये रहा। दो कैंडल वीवेप के ऊपर क्लोज हुई, अपन भाग छूटेंगे। ये देखो यहाँ पे सिग्नल आया है, ये दिख रहा है आपको, ये सिग्नल आराम से बढ़िया सा सिग्नल है। इसके अलावा यहाँ पर भी ये सिग्नल आया है, लेकिन हम इस सिग्नल को और इस सिग्नल को आप कंपेयर कीजिए, इस सिग्नल में कितनी बड़ी विक बनी है और इस सिग्नल में देखिए विक ही नहीं बनी है। तो कौन सा बेटर है? ये वाला बेटर है, ये वाला बेटर नहीं है। इसलिए नहीं कि ऊपर चला गया, अगर आपने यहाँ पे पुट बेचा होता तो भी आपको दिक्कत नहीं थी, कोई ज्यादा नुकसान में नहीं जाते, इसके ऊपर कैंडल क्लोज नहीं हुई है और आप बच जाते। लेकिन आप ऐसे सिग्नल्स को मानिए, ये वीक बन गई तो छोड़ो ना, दिन भर में सिग्नल नहीं मिलेगा, आज नहीं मिलेगा कल मिलेगा। और आप देखिए यहाँ से इसने अच्छी खासी, ये हमारा 114 से इसने लो मारा था कितने का, 94 का, 20 पॉइंट का यहाँ पे प्रॉफिट दिया। आईटीएम में जाओगे तो उसमें भी आपको प्रॉफिट दिख जाएगा। देखते हैं, छत्तीस हज़ार का पुट सेल था हमारा 11-15 पर, तो मैं लगभग पैंतीस हज़ार की कॉल बाय करता। ये कितने बजे सिग्नल आया मेरे पास, 11:15 पर 26 अप्रैल को, 11:15 ये रहा, 1550 के आसपास। अच्छा ये तो ज़्यादा महंगी हो गई, पैंतीस पाँच सौ की लेता हूँ, पैंतीस पाँच सौ की कॉल 26 अप्रैल को, ये 11:15 आपका सिग्नल आया है कितने बजे, एक हज़ार छियासी के समथिंग आपका सिग्नल आया है और वहाँ से 1111 का हाई मारा है, यहीं पर घूमा है, यहीं पर घूमा है और फिर इसने हाई मारा है 1156 का। तो वो जो 40-50 पॉइंट की मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो 40-50 पॉइंट आप इसमें आराम से ले सकते हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूँ शुरुआती दौर पे आप लीजिए, आपके एक बार एसएल हिट होंगे, एसएल हिट होंगे होने दीजिए, लेकिन आपको जो प्रॉफिट आएंगे तो वो प्रॉफिट भी बहुत बड़े-बड़े आया करेंगे। और अगर आप हेजिंग को समझते हैं कि मैं एक छोटा सा कोई कॉल बाय कर लूँ या छोटा सा पुट 10-20 रुपये का बाय कर लूँ और फिर मैं सेल करूँ, तो सेलिंग में आपके लिए रामबाण साबित होगा। ठीक है, आप एक दिन और पहले का जाइएगा, 26 अप्रैल 27 अप्रैल का मैंने दिखा दिया। अब आपका काम है, आप जाएंगे 25 अप्रैल को। 25 अप्रैल को इसका ओपनिंग प्राइस था कितना, पैंतीस आठ सौ, ये वो सात सौ बानवे वाला जो कैंडल है पैंतीस आठ सौ है। तो आप पैंतीस आठ सौ पर खड़े हो तो आप इससे 700 पॉइंट ऊपर चल जाएगा, यानी छत्तीस पाँच सौ का तो कॉल लीजिएगा और नीचे की साइड में पैंतीस हजार का पुट लीजिएगा। समझ गए, राउंड फिगर के पाँच सौ और हजार वाली में वहां जाकर के आप चेक कीजिए सिग्नल आया है क्या, उस सिग्नल ने वर्क किया है क्या, वो सिग्नल मेरे काम का है क्या। इसको अपनी आंखों में कैद कर लीजिए, अच्छा सिग्नल।
इस वर्ड को जो मैंने कहा ना अच्छा सिग्नल, इसको अपने मतलब बिल्कुल फिट कर लीजिए अपने दिमाग में कि अच्छा सिग्नल ये है, ये दिख रहा है इसको, मतलब मतलब ऐसा बन गया ना आप पैसा छापोगे आप। और सेलिंग में तो मैं कह रहा हूँ श्योर छापोगे। ये दिख रहा है आपको, ये ये दिख रहा है, ये दिख रहा है ना, इसको आंखों में ऐसे के ऐसे बसा लीजिए। ये सिस्टम कैसे वीवेप को टच किया, गिर गया, अगली कैंडल भी ऐसी की ऐसी आ गई, ठीक है, दो कैंडलें आई, आराम से आप सेल कीजिए। मतलब आप सोच करके देखिए, इस जगह आपका आईटीएम सेल होता या एटीएम सेल होता या जस्ट स्लाइटली ओटीएम सेल होता तो वो आपको कितने अच्छे पैसे देता। और एक बार इसमें कंसिस्टेंसी लाइए। लोग कहते हैं ना ऑप्शन सेल करूं, क्या सेल करूं, कॉल सेल करूं, कॉल सेल करता हूं ऐसे लग जाता है, पुट सेल करता हूं ऐसे लग जाता है। अरे भैया इस वीवेप को बनाया ही इसीलिए गया है ना कि ऑप्शन सेल करो। वीवेप से अच्छी ऑप्शन सेलिंग तो कोई बता ही नहीं सकता। आप इसका यूज कीजिए, एक बार प्रैक्टिस कीजिए, कोई डाउट हो मुझे पूछिएगा, दोबारा मैं आपको बता देता हूँ। हमारा पहला नियम है कि हमें ऐसा सेटअप चाहिए, ठीक है, ये सेटअप बनना कहाँ चाहिए। दूसरा नियम वीवेप पे बनना चाहिए। तीसरा नियम कहाँ बनना चाहिए कि ऑप्शन में बनना चाहिए, ऑप्शन के चार्ट पर। हमें स्टॉक और फ्यूचर में से मतलब नहीं है, लेकिन आप इतना सा ध्यान रखिए जब किसी फ्यूचर के चार्ट पर बनेगा तो ऑब्वियसली उसके ऑप्शन के भी चार्ट पर बनेगा। टाइम फ्रेम क्या रखना है, टाइम फ्रेम पाँच मिनट रखना है। इससे क्या होगा, हमें जो भी ओपनिंग प्राइस है निफ्टी बैंक निफ्टी का, मैंने बैंक निफ्टी में ट्राई किया, आप चाहे निफ्टी में भी ट्राई कर सकते हैं। जो भी ओपनिंग प्राइस है उससे 500 पॉइंट ऊपर की कॉल और 500 पॉइंट नीचे का पुट, यानी ओटीएम ओटीएम पकड़ लेना है। ओटीएम में जब भी ऐसा सिग्नल आएगा हमारा व्यू हो जाएगा। जैसे अभी ये सिग्नल कॉल में आया है, यानी कॉल सेल में जाएगी। कॉल सेल में कब जाती है, जब हमारा व्यू होता है बियरिश, यानी आपका मार्केट यहाँ से बियरिश हो चुका है। बियरिश हो चुका है, आप आईटीएम का पुट बाय कर सकते हैं, आप ओटीएम की कॉल सेल कर सकते हैं, एटीएम की कॉल सेल कर सकते हैं, आईटीएम की कॉल सेल कर सकते हैं। समझ में आया? नहीं समझ में आया टेलीग्राम पे मुझसे संपर्क कीजिए, पूछिए। और कम से कम मैं अभी भी कह दे रहा हूं, क्योंकि मैंने खुद ने ट्रेड नहीं लिए हैं, मैं इसको ऑब्जर्वेशन में डाल रखा है, कम से कम नेक्स्ट थ्री मंथ के लिए इसे रेगुलर वीकली एक्सपायरी में ऑब्जर्व कीजिए। अगर ये अच्छा काम करता है, स्टॉक्स में अच्छा काम करता है, तब जाकर के आप इस पर ट्रेड लीजिएगा, तब तक आप कोशिश कीजिए, इसको ऑब्जर्व कीजिए, सीखिए। धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धीरे धीरे और भी मैं लर्निंग वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा। Thank you.